कौनसे स्टोक में इन्वेस्टर ने ज्यादा कमाया 1-1-2014 को स्टोक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टोक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब स्टोक प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 के दिन एक लाग रुपए दोनों स्टोक में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई और करन्ट वेल्यू है यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स दिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया दोनों स्टोक्स ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि दोनों स्टोक्स ने जैसा रिटन पिछले साज सालों में दिया है वैसा ही अगर अगले साज सालों तक रिटन दे तो उनकी वेल्यू कहां पहुंचेगी Thank you